हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? आई होप आपका जो सेकंड अटेम्प्ट अप्रैल में है उसके लिए तैयारी आपने स्टार्ट कर दिया होगा। अगर नहीं किया है तो जल्दी स्टार्ट कीजिए, क्योंकि प्रैक्टिस करते रहिए, रेगुलर करते रहिए। तो चलिए आज हम दो क्वेश्चन पर प्रैक्टिस करने वाले हैं। पहला डेफिनेट का, दूसरा एक summation का है। दोनों अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी टफ भी नहीं है, काफ़ी ईजी भी नहीं है। और कभी-कभी कुछ क्वेश्चन को सॉल्व, सॉल्व करने के लिए कुछ क्वेश्चन को ही एज ए रिजल्ट हमें याद रखना पड़ता है। इस चीज़ को भी आप नोट कीजिए और आपको याद रखना पड़ेगा, क्योंकि उसको याद रखते ही कभी-कभी क्वेश्चन आप जो पाँच मिनट का क्वेश्चन है वो आपका कितना फिफ्टी सेकंड में, फिफ्टी सेकंड में, एक मिनट में सॉल्व हो जाता है, ठीक है ना। तो आपको याद रखना पड़ेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि इस क्वेश्चन को हम लोग कैसे सॉल्व करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन सामने गिवन है, तो सबसे पहले इसको आप आई मान लीजिए, ठीक है ना। पहला स्टेप हमारा क्या होगा, देखिए वन प्लस एक्स स्क्वायर दिख गया, एक्स इक्वल टू क्या पुट कर लेंगे, टेन थीटा, ठीक है ना। पहला स्टेप हो गया। तो d x equal to sec square theta d theta. अब आपको दिमाग नहीं लगाना, सिर्फ इसको आपको डिफ्रेंशिएट करना है, तो आपको upper and lower limit change करना है। तो x, x zero theta zero, x आपका इन्फिनिटी, थीटा कितना हो जाएगा पाई बाई टू। यहाँ पे आपको लिखना है एल एन टेन थीटा। अब लिखने का काम चल रहा है, दिमाग लगाने वाला काम आपका बंद हो गया, ठीक है ना। अब यहाँ पे one plus x square theta यानी कि one plus tan square theta जो कि हो जाएगा सेक स्क्वायर थीटा। यहाँ पे आप लिखोगे sec square theta d theta, दोनों कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। अभी भी आपको पास सिर्फ सिंप्लीफिकेशन चल रहा है, एल एन इसको सॉल्व कीजिए तो one plus tan square theta कितना हो जाएगा sec square theta divided by यहाँ पे क्या लिखेंगे टेन थीटा, और यहाँ पे क्या हो जाएगा डी थीटा, ठीक है। सो आई इक्वल टू यहाँ पे आप लिखोगे zero to pi by two, दोनों को ब्रेक कर लीजिए, L N A upon B, L N A minus L N B, ये हो जाएगा L N sec square theta. चलो ये भी लिख देता हूँ, ठीक है, माइनस ए कितना हो जाएगा एल एन टेन थीटा, और यहाँ पे क्या लिखेंगे हम लोग डी थीटा, ये टेन लिखा हुआ है, ठीक है। इसके बाद इसको दो पार्ट में ब्रेक कर लीजिए, मतलब दोनों को अलग अलग लिख लीजिए, सेपरेट कर लीजिए। तो zero to pi by two, देखिए L N sec square theta, तो लॉग के प्रॉपर्टी से टू बाहर निकल जाएगा, और एल एन ए कितना लिखोगे आप वन अपॉन कॉस थीटा, ठीक है ना, और डी थीटा माइनस इसको हम लोग सेकेंड वाला पार्ट को एल एन और कितना लिखा हुआ है टेन थीटा डी थीटा, ठीक है। सो आई इक्वल टू देखिए L N one upon cos theta कितना हो जाएगा minus L N cos theta, log के प्रॉपर्टी से ही, तो माइनस टू हो जाएगा zero to pi by two, ये हो जाएगा L N cos theta d theta minus इसको क्या मान लेते हैं आई वन, ठीक है। अब देखिए मैं इसी की बात कर रहा था कि कभी कभी कुछ क्वेश्चन को एज रिजल्ट आपको याद रखना पड़ता है। तो ये कितना लिखा zero to pi L N cos theta d theta, इसका वैल्यू कितना होता है तो माइनस टू यहाँ पे लिखेंगे minus pi by two L N two, ये इसका वैल्यू होता है। इसको आपको एज रिजल्ट याद रखना है। और माइनस कितना हो गया आई वन, ये आपका आई आ गया। सो बेसिकली आपका देखा आई इक्वल टू कितना आ गया आपके पास, तो पाई एल एन टू और माइनस कितना हो गया आई वन, इसको वन मान लीजिए। अब I one को सॉल्व करना है तो I one आपके पास कितना है zero to pi by two, ठीक है ना, एल एन कितना लिखा हुआ है यहाँ पे टेन थीटा डी थीटा। देखने से ही पता चल रहा है कौन सा property, king property, zero to a f x d x equal to zero to a f a minus x d लगा दीजिए। तो I one equal to कितना हो जाएगा zero to pi by two, यहाँ पे हो जाएगा L N cot theta d theta, क्योंकि थीटा को आपको pi by two minus theta से रिप्लेस करना पड़ेगा, और tan pi by two minus theta cot theta होता है।
अब इसके बाद इसको हम लोग थर्ड मान लेते हैं, सॉरी सेकंड मान लेते हैं, ठीक है, और इसको हम लोग थर्ड मान लेते हैं क्योंकि फर्स्ट तो हमने ऑलरेडी मान रखा है। अब क्या करते हैं, दोनों को ऐड, ठीक है ना, डेफिनेट का प्रॉपर्टीज के अकॉर्डिंग जो किंग लगता है उसके बाद यही करना होता है। तो two I one equal to हो जाएगा zero two pi by two. देखिए L N tan theta plus L N cot theta कितना हो जाएगा, एल एन यहाँ पे लिखेंगे and then tan theta into cot theta जो कि वन हो जाएगा, और यहाँ पे कितना हो जाएगा डी थीटा, यानी कि आई वन का वैल्यू कितना हो जाएगा जीरो, क्योंकि ये वैल्यू कितना होता है जीरो होता है, तो आई वन इक्वल टू आपके पास जीरो आ गया। तो फ्रॉम वन, तो यहाँ पे आई इक्वल टू कितना हो जाएगा आपके पास पाई एल एन टू, यहाँ से हम लोग कर दिया ना I equal to pi L N two, तो यही हमारा आंसर, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन करते हैं, काफ़ी अच्छा है। देखिए summation n to one up to thirteen, ये आपके पास गिवन है, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन ये गिवन है ना, सबसे पहले क्या करना होता है, वैल्यू पुट करने से पहले इस टाइप के प्रॉब्लम को आपको दो पार्ट में ब्रेक करना होता है। दो पार्ट में ब्रेक करने के लिए टेन का फॉर्मूला अप्लाई कर देंगे, बहुत बेसिक सा है। कौन सा, ये दोनों एंगल है, पहला एंगल देखिए और दूसरा एंगल, इसको यहाँ पे लिखिए tan n pi upon twelve minus n minus one pi upon twelve, इसको हमने लिख लिया, ठीक है। अब टेन ए माइनस बी का आइडेंटिटी अप्लाई कर देंगे, कितना हो जाएगा tan A minus tan B, यानी कि tan n pi upon twelve minus tan n minus one pi upon twelve divided by one plus यहाँ पे लिखेंगे tan n pi upon twelve into tan n minus one pi upon twelve, ये हमने लगा दिया, ठीक है। देखिए अब ये जब सॉल्व करोगे ना कितना बचा टेन पाई अपॉन ट्वेल्व, यानी कि मेरे पास लिखा हुआ है टेन पाई अपॉन ट्वेल्व, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए, वन प्लस यहाँ पे लिखा हुआ है tan n pi upon twelve into tan n minus one pi upon twelve equal to क्या गिवन है मेरे पास tan n pi upon twelve and then minus tan n minus one pi upon twelve, ठीक है। आपको फाइंड आउट करना है प्रोडक्ट वाला, मतलब ये वाला पार्ट, इसको इधर डिवाइड कर लीजिए और वन को इधर शिफ्ट कर लीजिए, तो हम लोग लिख सकते हैं tan n pi upon twelve into tan n minus one pi upon twelve equal to यहाँ पे लिखेंगे tan n pi upon twelve minus tan n minus one. सिर्फ लिखने का काम चल रहा है, दिमाग लगाने का काम कुछ नहीं है, सिर्फ यही तरह का स्टेप था, बाकी सब लिखा पढ़ी हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे लिखेंगे हम लोग टेन पाई अपॉन ट्वेल्व और माइनस वन को इधर कर लेते हैं, वैल्यू आ गया। अब summation लगा रहे हैं तो आप summation यहाँ पे भी लगा सकते हो, तो summation लगा लीजिए। तो summation के एन इक्वल टू वन से कहाँ तक जा रहे हैं हम लोग, थर्टीन तक जा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ भी हम लगा लेते हैं, तो summation n equal to one से कहाँ तक जा रहे हैं, थर्टीन पे जा रहे हैं, ठीक है। और ये पूरे पार्ट पे जा रहे हैं, ये आपका पूरा पार्ट ऐसे चल रहा है और वन पीस के साथ इंक्लूडेड है, ठीक है। अब देखिए तो अब वैल्यू पुट करना स्टार्ट कर दीजिए ना। देखिए ना यहाँ पे वन को बाहर कर लेंगे तो थर्टी निकल जाएगा, मतलब उसका सम वन के साथ, और इसका निकल ये आपका साथ साथ चलते रहेगा, और यहाँ पे आप एन का वैल्यू पुट करना स्टार्ट कर दिए क्योंकि दो पार्ट ब्रेक हो गया, ठीक है। तो हमारे पास आ गया वन अपॉन यहाँ पे लिखेंगे टेन पाई अपॉन ट्वेल्व, ठीक है। वैल्यू पहला पुट करेंगे एन इक्वल टू वन, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा टेन पाई अपॉन ट्वेल्व और माइनस कितना हो जाएगा टेन जीरो प्लस हम टू पुट करते हैं, यहाँ पे हो जाएगा tan two pi upon twelve and minus कितना हो जाएगा tan pi upon twelve and then plus dot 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 plus क्या पुट करेंगे थर्टीन, तो पहला पार्ट हो जाएगा थर्टीन पाई अपॉन ट्वेल्व और यहाँ पे हो जाएगा माइनस टेन कितना ट्वेल्व पाई अपॉन ट्वेल्व, ठीक है। और माइनस कितना हो जाएगा मेरे पास ए वाला पार्ट का, देखिए ना ए वाला पार्ट, ये जो वन वाला पार्ट है ना इसको थर्टीन टाइम्स ऐड करोगे तो माइनस थर्टीन हो जाएगा, बहुत बेसिक सा चीज़ है, माइनस हमने थर्टीन कर दी, ठीक है। तो यहाँ देखिए यहाँ पे आपका ए वाला पार्ट से वाला पार्ट कैंसिल हो गया, बचेगा कौन सा ए वाला और बचेगा कौन सा ए वाला, ये तो टेन जीरो है, जीरो हो जाएगा, मतलब मेरे पास बच गया tan thirteen pi upon twelve divided by tan pi upon twelve और माइनस कितना थर्टीन। अब देखिए tan thirteen pi upon twelve मतलब tan pi plus pi by twelve, मतलब third quadrant tan pi by twelve, ये दोनों सेम ही तो लिखा हुआ है, ये आपका लिखा हुआ है टेन पाई अपॉन ट्वेल्व, यहाँ पे लिखा हुआ है tan pi upon twelve और माइनस कितना लिखा हुआ है thirteen, which is equal to cancel out one बच गया, माइनस थर्टीन हो गया which is equal to minus twelve, ये हमारा आंसर आ गया। तो summation वाले क्वेश्चन में प्रोडक्ट तो गिवन है तो उसको आप ब्रेक कर लीजिए, ठीक है ना, ब्रेक करने के बाद उसको दो पार्ट में ब्रेक कर लीजिए और दो ब्रेक करने के बाद वैल्यू पुट कर दीजिए, आपका क्वेश्चन आंसर आ जाता है। तो इस टाइप के प्रॉब्लम को हम लोग ऐसे सॉल्व कर सकते हैं। रेगुलर प्रैक्टिस कीजिए, मैं बार बार बोल रहा हूँ, रेगुलर प्रैक्टिस कीजिए, आपके अच्छे नंबर आएंगे, आपके अच्छे रैंक भी आएंगे। Thank you.